सब्सक्क्राइब निलूफर निहां खान वेलकम तो आर यूटुब चैनल सिख्षा ले तो आज हम बात करेंगे पी टीचे के बारे में जैसे कि मेरी काफी वीडियोस में comments आ रहे थे PGT teacher को लेकर कि as a guest teacher आप PGT में कैसे सलेक्ट रो सकते हैं क्या eligibility criteria है और किन चीज को हमती हैं चीजों को हम थोड़ा सा खौर कर सकते हैं और selection process क्या होता है इन सभी questions के बारे में आज की video में discuss करेंगे & discuss मांगा जाथा है या नहीं मांगा जाता इसके बारे में भी क्योंकि काफी बच्चों को यही कोशन यही एक डाउट रहता है कि सीटर जरूरी है यह नहीं है ठीक है तो आज की वीडियो में हम कोशिश यही करेंगे कि आपके सारे डाउट क्लियर हो सकें और इन केस अगर मैं कुछ भूल जाती है जैसे कि जो आपकी पीजटी नॉर्मल जब आप पर्मनेंट टीचर के लिए अपलाय करते हैं जो क्वालिफिकेशन आपकी महां मांगे जाती है जैसे कि आपकी ग्रेजविशन आपकी पोस्ट ग्रेजविशन प्लस आपका बीएड ठीक है तो यह तीनों चीज़ों तो म कि आपने कर रखा है तो कोई ज़रूर ही नहीं कर रहा है तो इसमें आपको से थक कोई भी आपको नहीं मांगा जाताए तसी सेट सिर्सेचा पका प्रेंट लैंश की सज़ुआ जाता आप से eligibility criteria को fulfill कर दे के लिए अब बात करें आपके selection process के बारे में जैसे कि मैंने आपने टीजटी वीडियो में भी बताया कि online form निकलते हैं और form कौन कौन निकालता है आपका एक तो सर्फिक्षा अभ्यान के अंतरगत निकलते हैं दूसरे आपके normal डेली government के according निकलते है as a guest teacher ठीक है यह दो form निकलते हैं आप बात करें आपके सर्फिक्षा अभ्यान के बारे में तो यहां अच्छी खासी cut-up आपकी देखने को मिलती है और अगर normal guest teacher की बात करें तो यहां पर आपको इतनी अच्छी cut-up नहीं देखने को मिलती जैसे कि आपका सर्फिक्षा भ्य है और उनकी qualification last year qualification जैसे कि आप जानते ही हो कि previous result आपके बहुत माइने रखते हैं आपके selection process में ठीक है तो यह बहुत जरूरी चीज़ है और इसमें अगर हम बात करें आपके merit की बारे में तो merit किस तरी किसे बनती है वो जान लीजिए देखें यहां पर आपके 50 में से number जुरते हैं 50 में से कैसे 10th 12th graduation PG और आपका B.E.D. इन पांचों subject को आपको ददस number दे दिये जाते हैं जैसे कि मैंने TGT teacher में भी बताया और PRT में भी बताया PRT में आपका 30 marks में स है और यही आगर PGT की बात करें पोस्ट ग्रैजुएट teacher के बारे में बात करें तो यहां आपके 50 में से marks चुरते हैं अब 50 कैसे होते हैं 16 आपके 10 प्रहें यूंट को लिए जाएंगे 10ल माक्स आपके 12 स्थ परणिख धिये जाएंगे 10 यूर्ट केवाइट अंगे आप आपकी जो भी merit बनती है उसके according आपका बनेगा आप example अगर मैं बताओं तो देखी जैसे किसी बच्चे के 10th में 68% आए है तो उसका 10 में से हम कितना मानेंगे 60.8 ठीक है 6.8 ठीक है 6.8 हम इसे 10 में से मानेंगे यहीं अगर 12 में 71 परसंट आए है तो यहां पर हम क्या मानेंगे उसे 7.1 10 में से तो इस तरीके से आप 50 का calculate करते हैं और calculation में जैसे अगर 40 से अब या 40 के around आपकी cut-off बैठते है तो बहुत chances हो जाते हैं आपके select होने के ठीक है जैसे कि आपको पता ही है यहां के seat at नहीं मांगा जाता लेकिन आपकी जो last results रहे हैं वो बहुत माइने रखते हैं तो अगर आपका इतना अच्छा result है तो आप एक analysis कर सकते हो और कोशिश कीजिएगा कि आपका selection हुई ही जाए क्योंकि यहां पर एक बहुत अच्छी opportunity मिलती है आपको as a guest teacher select होने के लिए और अगर हम बात करें आपके इतना हो जाता है आपका तो बात करें आपके salary के बारे में जो की सब बच्चों को motivate बहुत जादा करती है तो salary अगर हम बात करें तो जैसे कि आपकी 38 आपकी TGT की मिलती है 36 और 37 around आपकी PRT level को मिलती है यहीं पर अगर हम PGT level की बात करें तो 40 के around आपको salary देखने को मिलती ह अगर हम बात करें आपकी normal guest teacher के बारे में तो उन्हें पर-डे के according पैसे मिलते हैं पर-डे में जैसे कि अगर वो Saturday Sunday उनका off है जैसे चुट्टी है तो उन दिनों के पैसे नहीं मिलेंगे कोई festival आ गया तो उसका भी पैसे नहीं मिलेंगे यानि कि जो भी आपके working days होंगे सिर्फ उनी के ही आपको पैसे दिये जाते हैं और payment करी जाती है ठीक है तो अगर हम बात करें आपके normal guest teacher के बारे में तो normal guest teacher जो लगते हैं उनका पर-डे में आपको 1450 रुपीज उन्हें मिलते है 1450 रुपीज उन्हें पर डे मिलता है यहीं पर अगर TGT वालों की बात करें तो TGT लेवल पर 1400 मिलते हैं यहां पर बस 50 रुपय एक्स्रा मिलते हैं PGT वालों को लिए ठीक है और बात करें आपके सब्सक्राइब स्व्पयान के अंदर अगरठ तो उनकी एक फिक्स अलरी होती हैं उनने किसी इनकी चुटि का पैसे नहीं काटे जाते तो यह इनके लिए इक कि अच्छी बात कह लीजे एक अच्छी चीज़ है और अब बात करें अपके पॉंट्रेक्ट के बारे में जैसे कि काफी बच्छे रहते हैं कॉंट्रेक्ट के बारे में देखे और किसी जैसे केवीएस हो गए ने इनका मुझे नहीं पता जादा लेकिन DSSB में क्या मैंने जितना बात किया उनके according में बता रही हूं तो DSSB में अगर आपका एक बारी स्कूल हो जाते हूं तो वही लोग आपको अलग-अलग स्कूल में रेफर करते रहते हैं अगर कोई पर्मनेंट टीचर आपकी जगा पर आता है तो वह स्कूल्स वाले ही आपको दूसरे स्कूल में रेफर कर देते हैं ठीक है और उन्हें पता होता है सारी कुछ चीजें कि कहां पर वेकिंसी हैं कहां पर निकली हुई है कहां पर सीट खाली है तो ऐसा नहीं है कि उन सब्सक्राइब नहीं मांगा जाता वैसे सीट इसमें जरूरी भी कहां क्योंकि सीट आपका सिर्फ एर्थ तक के लिए ही वैलिड होता है और आपका पीजिटी के लिए अभी तक कोई भी टैट या फिर कोई भी सीट ऐसा नहीं आया है तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिट वीडियो हमारी खतम होती है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसी यूस्फुल वीडियो और इंफर्मीशन में आपके लिए लाते रहते हैं तो प्लीज चैनल सो जुड़े रहें चैनल के साथ बने रहे थैंक यू पर वाचिंगा